नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करेंगे आपकी NCERT बेस्ड ईवीएस पर्यावरण की क्लास चल रही है और ये क्लास नंबर फर्स्ट है आपका। इस क्लास में दोस्तों हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस की बात करेंगे। ट्वेंटी में से आप लोगों को फीडबैक क्या, आप लोगों को स्कोर क्या है, कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर कीजिएगा। सारी क्लास आने वाली है, प्रत्येक सब्जेक्ट की क्लास आने वाली है, बाकी सभी सब्जेक्ट की क्लासें चल रही हैं, जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है। तो चलिए देर न करते हुए पहले प्रश्न की बात करेंगे। आप लोग भी फीडबैक के माध्यम से शेयर कीजिएगा कि टॉप ट्वेंटी में से आप लोगों का फीडबैक क्या है। बात करेंगे environment studies NCERT based questions. पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शीतोष्ण घास प्रदेश नहीं है? कंपास हो गया, डाउन्स हो गया, प्रेरीज हो गया या पंपास हो गया। तो एक शीतोष्ण घास प्रदेश नहीं है। हम सभी जानते हैं डाउन्स, पेरिस, पंपास, ये तीनों जो है आपके क्या कहलाते हैं, शीतोष्ण घासी प्रदेश कहलाते हैं। लेकिन आपका जो कंपास दिया गया है यह हमारा शीतोष्ण घासी प्रदेश नहीं है, इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। उष्णकटिबंधीय घास स्थल की बात करेंगे, पूर्व अफ्रीका सवाना, ब्राजील कंपास और वेनेजुएला लानोस। अगर शीतोष्ण कटिबंधीय की बात करते हैं तो अर्जेंटीना पंपास, उत्तरी अमेरिका प्रेयरी, दक्षिण अफ्रीका वेल्ड, मध्य एशिया स्टेपी और ऑस्ट्रेलिया डाउन सिंड्रोम। यहाँ पे शीतोष्ण कटिबंधीय की बात कर रहे थे, प्रश्न हमारा कह रहा था शीतोष्ण घास, तो शीतोष्ण घास को हमने अपने नाम बताया, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की, जो दूसरा प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, प्रश्न बहुत ही इंटरेस्टेड है कि सोलह घास स्थल कहाँ पाए जाते हैं? पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं, हिमालय में पाए जाते हैं, पूर्वी घाट में पाए जाते हैं या विंध्याचल में पाए जाते हैं? सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। आप सभी के प्रत्येक भाई बहन गृहिणी को welcome करते हैं। आपके कमेंट का फीडबैक सर्वोपरि सम्मान करते हैं। सोलह घास स्थल कहाँ पाया जाता है? तो सोलह जो घास स्थल है आपके पश्चिमी घाट में पाया जाता है। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सोलह घास पश्चिमी घाट में पाया जाता है। सोलह घास स्थल वनों का उष्णकटिबंधीय मोटन जंगलों के रूप में माना जाता है और इस तरह के घासी मैदान नीलगिरी, कन्याकुमारी, पश्चिमी घाट के ऊंचाई क्षेत्रों पे पाए जाते हैं। भारत के घास के मैदान देखिए कौन कौन से हैं। सोनमार्ग, गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में है, बुग्याल आपके उत्तराखंड में है, उर्मिल आपके कर्नाटक में है, सोलह महाराष्ट्र पश्चिमी घाट में है, बन्नी घास ये गुजरात कच्छ के रण पर है और एक है आपका खज्जर चंबा जो कि हिमाचल प्रदेश पर स्थित है। तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्रम जो है पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम में ऊर्जा प्रवाह के सही संबंध को बताता है? सभी बताइए। देखिए ऊर्जा प्रवाह में इकोसिस्टम में पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह को देखा जाए तो उत्पादक, उपभोक्ता और उत्पादक।
ठीक है, तो हमारा डी ऑप्शन क्यों सही होगा, आइए रीजन जान लेते हैं। उत्पादक, उपभोक्ता और यहाँ पे अपघटक होगा। उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। ठीक है, सही ऑप्शन क्या होगा? पहले उत्पादक होगा, उपभोग करने वाले के, फिर बाद में इनका अपघटन होगा। ये आपका सही क्रम है ऊर्जा का। इसके बाद करेंगे फोर्थ प्रश्न की। फोर्थ प्रश्न में क्या दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सा जैव मंडल का अजैविक घटक नहीं है? हम सभी जानते हैं प्रोटीन, कवक, फास्फोरस, ये तीनों जो है जैव मंडल के अजैविक घटक हैं, लेकिन जो मृदा होती है ये आपके अजैविक घटक पे नहीं आता। सॉरी, यहाँ पे जो दिया गया है प्रोटीन, मृदा और फास्फोरस, ये तीनों आपके अजैविक घटक हैं, लेकिन जो कवक होता है यह हमारा किस में आ जाता है? कवक आपके जैविक में आ जाता है। किसमें आ जाता है साथियों? कवक जो होता है ये आपके जैविक में आ जाता है। ठीक है, तो अजैविक प्रोटीन, मृदा, फास्फोरस और कवक हमारा क्या होगा? जैविक हो जाता है। इन चीज़ों को I hope आप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दिया गया है कि घास भूमि के क्षेत्र के परितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता होते हैं। शाकाहारी होते हैं, मांसाहारी होते हैं, जीवाणु होता है, मांसाहारी या शाकाहारी दोनों होते हैं। तो घास भूमि के क्षेत्र के परितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर जो होता है वह होता है मांसाहारी होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि घास स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र में, इकोसिस्टम में खाद्य श्रृंखला के जीवधारियों का क्रम क्या होता है? टिड्डा होता है पहला उपभोक्ता, फिर मेढक होता है, मेढक को कौन खाता है? सर्प, सर्प को खाता है गिद्ध। ठीक है, तो गिद्ध क्या हो गया यहाँ पे? मांसाहारी की बात करेंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न। अगला, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? एटीपी है, सूर्य का प्रकाश है, डीएनए है या आरएनए हो जाएगा, सभी बताइएगा। देखिए साथियों, इकोसिस्टम पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का जो मुख्य स्रोत होता है वह होता है सन ऑफ सरदार, सनलाइट, अर्थात सूर्य का प्रकाश। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न, तीसरा प्रश्न दिया गया है कि किसी खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी होता है, प्राथमिक उत्पादक होता है, द्वितीयक उपभोक्ता होता है, प्राथमिक उपभोक्ता होता है या अपघटन करता होता है, सभी बताइएगा। देखिए किसी भी खाद्य श्रृंखला में जो शाकाहारी होते हैं ना, शाकाहारी होते हैं प्राथमिक उपभोक्ता। शाकाहारी वे कहलाते हैं जो हरे पेड़ पौधों को खाते हैं, हरे पेड़ पौधे पत्तियों को खाते हुए कहलाते हैं शाकाहारी, और शाकाहारी पेड़ पौधों को खाने वाले प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। तो प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी होते हैं, शाकाहारी प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। यहाँ पे हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
देखिए, मनुष्य, गाय, बकरी, हिरण, खरगोश आदि उत्पादक हमारे हरे पौधे होते हैं जो क्लोरोफिल की सहायता से प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं और द्वितीय उपभोक्ता शाकाहारी जंतुओं को भोजन के रूप में प्रयोग करते हैं। ये अपघटनकर्ता सड़े गले पदार्थ से ऊर्जा प्राप्त करते हैं। जैसे अपघटनकर्ता कौन कौन होते हैं? मृतोपजीवी हो गया, कवक, जीवाणु, ये सड़े गले पदार्थों से ऊर्जा प्राप्त करते हैं। ठीक है, और देखिए महत्वपूर्ण तत्व पॉइंट भी साथ साथ करते जाएंगे। इकोलॉजी का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? अर्नेस्ट हेकले ने 1886 में किया था। पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम के जनक कौन है? तो आपके एजे टांसले जी हैं, जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। साथ ही साथ गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी के जनक कौन है? तो गहन पारिस्थितिकी अगर पूछा जाता है, डीप इकोलॉजी पूछा जाता है, इसके जनक जो है अर्नेस्ट नीस हो जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ऑरेन ऑफ स्पीच के लेखक कौन है? चार्ल्स डार्विन है। प्रकृति चयन की अवधारणा किसने विकसित की? चार्ल्स डार्विन ने 1935 में की थी। साथ ही साथ मेघ बीजन कृत्रिम वर्षा कहाँ होता है? तो कृत्रिम वर्षा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड तथा सिल्वर आयोडाइड के मिश्रण को ही हम कृत्रिम वर्षा या मेघ बीजन कहते हैं। किसको? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड और सिल्वर आयोडाइड के मिश्रण को ही मेघ बीजन कृत्रिम वर्षा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भू पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत क्या होता है? तो भू पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत होता है सूर्य। कौन सा होता है साथियों? सूर्य की बात करेंगे, सनलाइट की बात करते हैं। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, जब एक जीव लाभ लेता है बगैर दूसरे सहजीवी जीव को प्रभावित किए तो क्या कहलाता है? परजीवी कहलाता है, सहभोजी कहलाता है, मृतोपजीवी कहलाता है या सहजीवी कहलाता है? सभी बताइएगा। जी हाँ, देखिए जब एक जीव लाभ ले दूसरे बगैर सहवासी जीवों को प्रभावित किए तो वह कहलाता है सहभोजी। मतलब आपके सह के साथ, ठीक है, आपके मन के साथ वह यह कह रहा है तो कहा जाएगा सहभोजी। सह मतलब उसके साथ और भोजन किया, उसके सहभागिता से भोजन किया। तो सहभागिता या सहभोजी दो विभिन्न जीव जातियों के बीच ऐसा एक अंतरक्रिया इंटरेक्ट होता है जिसमें एक जंतु को इस संबंध से लाभ होता है किंतु दूसरे जंतु को कोई हानि नहीं होती है। उदाहरण के रूप में गैस्ट्रोपोड कवच में केकड़ा रहता है और कवच के ऊपर समुद्री एनीमोन चिपकी रहती है और इसी प्रकार शार्क से पेट्रोमाइजोन चिपकी रहती है और व्हेलों से समुद्री वर्निकल चिपके रहते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, स्क्रीन पर है। जब मोर सांप को खाता है, सांप कीड़ों को खाता है और कीड़े हरे पौधे को खाते हैं तो मोर का पोषण स्तर क्या हो जाता है? तो जब साथियों मोर सांप को खा रहा है, सांप कीड़ों को खा रहा है, तो कीड़े हरे पौधे को खा रहा है, तो मोर का जो पोषण स्तर हो जाता है वह खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर हो जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। हरे पौधे के कौन खाते हैं? कीड़े खाते हैं। कीड़ों को सांप खाता है। सांप किसको खाता है? सांप किसको खाता है? कीड़ा को। और सांप को खाने वाला मोर होता है जो उच्च स्तर पर पोषण की बात करेंगे, उच्च स्तर की उपभोक्ता की बात करते हैं। जो शाकाहार जंतु भोजन के लिए हरे पेड़ पौधों पर निर्भर रहता है, ऐसे शाकाहारी जंतु को प्रथम चरण उपभोक्ता कहा जाता है, क्योंकि ये हरे पड़े हरे जो पेड़ पौधे होते हैं उन पर ही निर्भर रहता है, तो प्राथमिक चरण के उपभोक्ता कहला जाते हैं पेड़ पौधे जो होते हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, इकोसिस्टम की सही परिभाषा क्या होती है? इकोसिस्टम परिस्थितिकी। देखिए, इकोसिस्टम की सही परिभाषा होती है जीव समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित तंत्र को ही हम इकोसिस्टम या परिस्थितिकी कहते हैं। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसके साथ ही आपका अगला प्रश्न दिया गया है कि किसी परितंत्र में तत्वों का चक्रण क्या कहलाता है? जैव भू रासायनिक चक्र कहलाता है, भूवैज्ञानिक चक्र कहलाता है, रासायनिक चक्र कहलाता है या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, किसी परितंत्र में जो तत्वों का चक्रण कहलाता है वह कहलाता है जैव भू रासायनिक चक्र। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं वह मांसाहारी होते हैं, सर्वाहारी होते हैं, शाकाहारी होते हैं या डेट्रिटिवोर होते हैं? सभी बताइए। दोस्तों, जो जैविक समुदाय होता है ना, जैविक समुदाय में जो प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं वह कैसे होते हैं? शाकाहारी। किस पर होते हैं सभी बताइए। शाकाहारी की बात करते हैं। कौन सा ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्न में से सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिकी जो तंत्र है वह कौन सा है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है, टुंड्रा वन है, सवाना है या मरुस्थल हो जाता है। तो साथियों, सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिक तंत्र जो कहलाता है वह कहलाता है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है? जी हाँ, ये कई बार CTET में आया हुआ प्रश्न है। तो खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को खाद्य चक्र कहते हैं, खाद्य जाल कहते हैं, श्रृंखला विक्रिया कहते हैं, बायोमास या पिरामिड कहते हैं। तो खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है? सभी जानते हैं, खाद्य जाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? खाद्य जाल कहा जाता है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दिया गया कि निम्नलिखित में से एक प्राणी को किसान का मित्र कहा जाता है। CTET का इंपॉर्टेंट प्रश्न, ईवीएस की अगर बात करते हैं, CTET में साथियों यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपका, कई बार रिपीट होता है और कई बार यह प्रश्न पूछा भी जाता है।
तो सभी लोग जानते हैं किसी किसकी बात करेंगे, क्या हम चींटी की, मधुमक्खी की, केचुए की या तितली की बात कर रहे हैं। तो किसी एक प्राणी को किसान का मित्र मतलब सभी लोग जाइए कहीं ना कहीं मिट्टी से संबंधित है, मिट्टी को उलटने पलटने वाला हो सकता है वह और कोई नहीं आपका केचुआ कहलाता है। केचुआ किसान का मित्र कहलाता है क्योंकि केचुआ सड़े गले पदार्थों को खाकर नाइट्रोजनी पोषक तत्वों में बदल देता है। साथ ही साथ भूमि में छिद्र भी बनाता है, छेद भी करता है, जिससे भूमि में पर्याप्त मात्रा में जल तथा वायु प्राप्त हो जाती है। केचुए जो होता है नीचे की मिट्टी को ऊपरी सतह तक लाने का कार्य करता है। निचले की मिट्टी में पोषक पदार्थ ह्यूमस की मात्रा अधिक होती है, जिससे मिट्टी और अधिक उपजाऊ हो जाती है और पौधे की वृद्धि में सहायक होती है। अगला प्रश्न दिया गया कि पर्यावरण की एक परिभाषा क्या है साथियों। एबायोटिक एवं बायोटिक घटक, समुद्र तल के नीचे पृथ्वी पर वस्तुएं, चीजें जो हमको घेरती हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए पर्यावरण की जो सही परिभाषा होती है वह क्या होता है? पर्यावरण की सही परिभाषा होती है एबायोटिक एवं बायोटिक घटक, मतलब पर्यावरण के अनेक तत्वों से मिलकर बना है। पर्यावरण क्या है? इन्वायरमेंट अनेक तत्वों से मिलकर बना हुआ है जो व्यवस्थित समूह में होता है, जिसमें सभी घटक बायोटिक और अबायोटिक, जैविक और अजैविक प्रकृति में संतुलित रूप में रहते हैं, उनको हम पर्यावरण कहते हैं। I hope आप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। साथियों कृत्रिम वर्षा के लिए मेघ बीजन के लिए प्रयुक्त रसायन कौन कौन सा है? कृत्रिम वर्षा का हम जिक्र कर चुके हैं एक पहले प्रश्न पर, लेकिन फिर से एक थोड़ा अलग टाइप का प्रश्न है, इस प्रा-, इस प्रकार का भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कृत्रिम वर्षा के लिए मेघ बीजन में जो प्रयुक्त रसायन होता है वह सिल्वर नाइट्रेट होता है, सिल्वर आयोडाइड होता है, पोटेशियम ब्रोमाइड होता है, पोटेशियम नाइट्रेट होता है। तो मेघ मीज-, मेघ बीजन में जो प्रयुक्त रसायन होती है वह और कोई नहीं आपके सिल्वर आयोडाइड होता है, जिसे हम AgL कहते हैं। AgL silver iodide, AgL का प्रयोग कृत्रिम वर्षा कराने के मेघ बीज के रूप में किया जाता है। जमीन पर मेघ बीजन करने के लिए खुले में अंगारों के ऊपर सिल्वर आयोडाइड के स्फटिक या क्रिस्टल रखकर गर्म किए जाते हैं और स्फटिक या क्रिस्टल गर्म होकर वाष्प रूप में ऊपर उठते हैं और हवा के साथ बादलों तक पहुंचा जाते हैं और बीज कारक की वाष्प बादलों में पहुंचकर वर्षा की बूंदें बनने की प्रक्रिया को काफ़ी शीघ्रता से संपन्न कराते हैं और जल्दी ही वर्षा होने लगती है। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको नोट कर लेते हैं क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे छोटी जो पारिस्थितिक तंत्र है वह कहलाता है एक्वेरियम।
मछली घर जो कहलाता है। सबसे बड़ा कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र जो होता है वह होता है धान का खेत। विश्व में सबसे विक्षुब्ध पारिस्थितिक तंत्र जो अगर पूछा जाता है वह होता है पर्णपाती वन। स्थल खंड पर पाए जाने वाला सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र कौन सा कहलाता है? वह कहलाता है जंगल। और साथियों, पारिस्थितिक तंत्र का मित्र कौन कौन से होते हैं? नीम होता है, पीपल होता है, बरगद होता है, तुलसी होता है। ये सारे पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम के मित्र हैं, फ्रेंड हैं, दोस्त हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है समुद्र। पृथ्वी पर अगर यह पूछा जाए कि स्थल खंड पे पाए जाने वाला सबसे बड़ा, तो फिर जंगल करना है। स्थल खंड अगर दिया है तो जंगल करना है, और पृथ्वी दिया है तो फिर आपका समुद्र करना है। इस क्लास का बीसवां प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है कि पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या होता है? वायु होता है, जल होता है, तालाब होता है या मृदा होता है। ये आपको कमेंट करके बताना है। ये आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में है। और टॉप ट्वेंटी में से आप लोगों ने कितना स्कोर प्राप्त किया नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर कीजिएगा। मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलता हूं आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।